दोस्तो आए इस वीडियो में हम देखते हैं कैसे हम अपने गूगल यानि की जीमेल अकाउंट को कैसे पर्मानेंटली डिलीट कर देते हैं मैं इस वीडियो में सब कुछ आपको दिखाने वाला हूँ मैं उसलमार और आप देखने हैं टेक्नोलोजी मेक्रो चैनल चैनल फरस्टाम में चैनल को सब्सक्राइब कर लेजएगा तो सब सब पहले हम यहां से जीमेल एप को ओपन कर लेंगे ओपन करने वाद राइट में प्रोफाइल पर हम क्लिक करेंगे उसके बाद से अगर आपका एक ही अकाउंट है तो ठीक है नहीं तो आप यहां पर उस अकाउंट को सलेक्ट करके तो हमें data and privacy पर जाना है फिर उसके बाद से हमें सबसे नीचे इसमें जाना है सबसे नीचे जाना है और दहीं आरा delete your google account का option ठीक है अई आरा उपर दिया delete a google service वो एक service हो सकता आप youtube channel delete कर सकते हैं gmail play store का वो सब delete कर सकता है लेकिन हमें नीचे delete your google account पर click करना है हमें पूरा google account ही delete कर देना है ठीक है दोस्तो तो यह open हो जाना है दीजिए उसके पास हमें verify करना पड़ेगा to continue first verify it's you तो हमें यहां पर अपना password enter करना पड़ेगा ठीक है दोस्तो जो इस google account का password है वो हमें enter करना पड़ेगा तो यहां पर हम enter कर देते हैं फिर उसके पास से next के button पर click कर देंगे next button पर जैसे click कर रहेंगे तो ऐसा आ जाएगा interface delete your google account please read this carefully it's not the usually blah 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 तो इसको आप पढ़ भी सकते हैं ठीक है दोस्तो तो हम उसके बास से नीचे जाते हैं यह सब कुछ डिलीट हो जाएगा Gmail, calendar, जितने भी कुछ होंगे सारे सारे डिलीट हो जाएगे नीचे दो आ रहा है yes, I acknowledge that I am still responsible for any changes तो इन दोनों options को हमें tick कर देना ठीक है दोस्तो यह लिखा कि हम मैं समझ रहा हूँ मैं permanently delete कर रहा हूं फिर उसके बास हम नीचे delete account का जो बटन आ रहा हूँ वहाँ पर हम click कर देंगे ठीक है दोस्तो वहाँ पर click करने के वाँ से ऐसा interface आ जाएगा your Google account and its data has been deleted वो delete हो चुका है ठीक है दोस्तो if you accidentally deleted your Google account you have a short time amount of time to recover it अगर आपने गलती से इसे delete कर दिया तो आपका पास देखिए go to account support पर आप जाएगे तो उसे recover भी कर सकते हैं फिलाल हमें तो delete करना था तो account delete हो गया